रतन सूत नमबर छे या महा मच्चु विजे सूत्र या महा मिर्टु विजे सूत्र या महा मिर्टु विजे सूत्र नमबर छे जो महा मारी को जीपता है उस सूत्र को उस बात को महा मच्चु विजे सूत्र कहते हैं ये सुत्र छे इसमें तीन सब्द बहुत कमाल के हैं ये पुगला अठ सत्तंग पसत्था चत्तारी एतानी युगानी होंती ते दखीनेया सुगतस्य सावका ये पुगला अठ सत्थ अंग पसत्था इसमें जो पुगला अठ सत्थ है ये पुगला अठ सत्थ पूरे गुद्ध की वारी में गुद्ध की वचन में और जो उन्होंने सिखाया है ये बारबार आएगा चत्तारी एतानी युगानी होंती और चत्तारी युगानी यानि जो चार जोडे हैं ये सब्द भी बारबार आएगा ये जो पुगला शब्द है पुगला का मतलब होता है व्यक्ति यानि कि परसंग उसको यहाँ पुगला बोलते हैं और संस्कायत भासा में पुद्गल बोलते हैं आठ व्यक्ति का जब जिक्र आता है तो आठ व्यक्ति या चार जोड़े इसका मतलब है भगवान बुद्ध के जो सावक संग है यानि जो सिस्यों का संग है सावक संग है उसमें आठ प्रकार के जो भिकुण है या भिकुण है वो मिलते हैं यानि के आठ प्रकार के व्यक्ति मिलते हैं वो आठ प्रकार के जो व्यक्ति हैं चार जोड़ों में होते हैं कौन से चार जोड़े होते हैं उनमें जितने की व्यक्ति हैं, आठ प्रकार के रास्तों पर आगे बढ़ते हैं, या तो वो सोता पन फल है, उसके मार्क पर आरून है, उसके मार्क पर चल रहे हैं, या सोता पती फल को प्राप्त कर चुके हैं, या जो सोता पन के रास्ते पर हैं, या सोता पन फल को प्राप कर चुके हैं इनका एक जोड़ा होगा दूसरा जोड़ा होता है सक्दागामी यानि के जो सक्दागामी मार्क पर हैं उस रास्ते पर हैं सोता पती से आगे बढ़ चुके हैं या जो सक्दागामी फल को प्राप्त कर चुके हैं एक जोड़ा उनका होता है एक होता है अनागाम यानि जो अनागामी मार्क पर आगे हैं या जो अनागामी मार्क को प्राप्त कर चुके हैं एक जोड़ा उनका होता है और एक जोड़ा होता है जो अरहत मार्क पर या तो चल रहे हैं आगे बढ़ रहे हैं और या अरहत मार्क को प्राप्त कर चुके हैं यानि कि जो सोतापती हैं, जो सगदागामी हैं, जो अनागामी हैं और जो अरहत हैं, वो या तो मार्क पर चल रहे हैं या मार्क को प्राप्त कर चुके हैं, ये चार जोड़े होते हैं, इनको बारवार आठ व्यक्ति कहा जाएगा, आठ पुगल कहा जाएगा, या चार चत्त इसमें जो शब्द है वो है दक्षिनेया दक्षिनेया शब्द है और बुद्ध बंदना के अंदर दक्षिनेयों भी आती है जब हम संग बंदना करते हैं तो उसमें दक्षिनेयों भी आती है अक्सर इस शब्द का जितने भी लोग हैं वो एक उच्छाड मताते हैं कि दक्ष दख्षणा को दख्षणा बना दिया है बेसली जो पाली के अंदर दख्षणा के दो अर्थ होते हैं एक होता है दख्षण साइड यानि कि जो हम उत्तर दख्षण बोलते हैं उनमें दख्षण साइड जिसको नौर्थ बोलते हैं और यहां जो दख्षणे डेयो मतलब है या आप हमें दक्षना दो, वो हमेंसा भिक्का मांगते हैं, वो भिक्का होते हैं, और वो पिंड पात मांगते हैं, यानि पिंड जो होता है, पिंडी बोलते हैं, जो हम लड्डू बनाते हैं, उसको पहले समय में पिंडी बोला जाता था, जो बहुत अच्छा भोजन होता था, उसको बोला करते थे जो शहद का, दूद का, चावल का मिलके बनता था, उसके छोटे-छोटे छोटे-छोटे लड़ू बनाते थे, उनको पिंडी बोलते थे, तो वो जो भोजन जिसको देते थे, उसको पिंडपात बोलते थे, और उसको पिंडदान बोला करते थे, या पिंडीदान वहां से ये चला है तो वो भिक्का लेते हैं वो दच्छना नहीं लेते जो आज के समय है वो बेसिकली ये कहा गया है कि जो भिक्कु संगे वो इतना अच्छा है कि वो उसके दर्सन करने योग है यानि कि आप उसके देखेंगे उसका दर्सन भी करेंगे आत अच्छना की बात तो दूर दूर तक भी कहीं भिक्कुर संग में या बुद्ध ने कभी नहीं कहीं इसका तो निशेद है पूरी तरह से बंध है क्योंकि जो भी दान होता है वो भिक्कुर संग के लिए होता है और भिक्कुर संग जो भी ले लेता है वो जमा कराता है संग मे तो यहाँ ये दो सब्द हैं अब इसका आर्थ समझ लीजिए कि ये जो रतन सूत नंबर छे है क्या कहता है ये पुगल्ला अठ सत्तं पसत्था यानि कि ये जो आठ व्यक्ति हैं संत लोग भी साथ लोग भी अच्छे लोग भी इसको प्रसत्ति करते हैं पसत्था का मतलब है इसकी प्रस्ति इसकी प्रसंसा करते हैं चत्तारी एतानी जुगानी होनती ये जो होते हैं चार जोड़ों में होते हैं चार जोड़े इनके मिलते हैं पाय जाते हैं ते दक्षिनिया सुगत अस्य साव का ते मतलब वे जो हैं दक्षिनिया दर्सन के लिए अच्छे हैं सुगत अस्य यानि कि सुगत जो है वो भगवान को बुला गया है सुगत का मतलब होता है जिसकी गती सु हो यानि अच्छी हो यानि जिसका जो मिर्तु है जो बात का जीवन है वो बुनकुल अच्छा हो उसको सुगत बोलते हैं बुद्ध का ये नाम है सुगत अस्य का मतलब है कि भगवान बुद्ध के साव का माने हैं सिस्सों का संग यानि कि सिस्षे जो है ये भगवान बुद्ध के वो देखने योग हैं, समझने योग हैं एतेसु दिन्नानी महाफलानी एतेसु का मतलब है इन पे या इन पर अगर इनको दिया जाए क्या इनको अगर दिन्नानी दिया जाए, जो इनको दिया जाता है जैसे इनको भोजन दान देते हैं, या इनको चीवर देते हैं, या इनको जो इनके जरुत का समाने वो देते हैं, तो वो महा फल दानी होता है, उसका बहुत ज़्यादा फल मनुस्य को मिलता है, मनुस्य को बहुत ज़्यादा शांति उसमें प्राफ्थ होती है इदंपी संगे रतनंग पडितंग इदंपी माने इदंपी यह भी संगे रतनंग पडितंग संग में जो रतन है वो बहुत स्रेष्ट है अच्छा है एतेन सचेन सुवत्ती होत्व यानि इस वचन से इस सचे वचन से जो यहां महामारी फैली होई है वो स्वस्थ हो जाए, वो अच्छी हो जाए, वो कल्यानकारी हो जाए, वो मंगलकारी हो जाए, सभी लोग सुखी हो जाए यानि कि ये रतन सूत नमबर छे है, इसका मतलब ये है सिधा सिधा हिंदी में कि ये जो भगवान बुद्ध का जो सावक संग है इसमें चार तरह के जोड़े होते हैं जो देखने के योग होते हैं और संथ लोग भी जिनकी बहुत जादा प्रसंसा करते हैं ये भी जो संग है उसमें एक रतन है जो सबसे स्रेश्ट है रच्छा है इस बहुत अच्छी बात से भी सब लोगों को एक मनोवल बढ़ना चाहिए, सब लोगों का फायदा होना चाहिए और बीमारियां सब की ठीक होनी चाहिए, ये पॉजिटिब बात है, ये मन को बढ़ाने वाली बात है, इससे हमारी महामारी ठीक होनी चाहिए, धन्यवाद संखन्षरनं गच्छामे